प्रेम का पर्फ, बंधन का पर्फ, सूत में बंधे रिष्टे की ताउम्र हिपाज़त करने की कस्मे खाने का पर्फ रक्षा बंधन एक ऐसा पर्फ, जहना धर्म या जाती की बंधिशे हैं, ना ही अपने पराय का भाव, बस जिस भी कलाई में राखी का ये धागा बनता है, वहाँ दिल से दिल की डोर बन जाती है, और यही बंधन हिंदुस्तानी है आदाब नमस्कार, मैं हूँ नौशीन खान, इस रक्षा बंधन स्पेशल में हम आपको ऐसे ही बाई बहन से मिलवाएंगे, जिनका खून का रिष्टा तो नहीं, लेकिन दिल का रिष्टा बेहत गहरा है, जिनकी आस्थाएं अलग हैं, लेकिन सोच एक है, और वो सोच है अनेकता में एकता को पिरोने की, ये भाई बहन एक दशक से भी जादव वक्त से रक्षा बंधन मनाते आ रहे हैं, और इस दिन दोनों बहने अपने भाई राहिल आलम की कलाई पर राखी बानती हैं, हिया चौदरी और वास्वती हजारिका, राहिल आलम को अपना भाई मान बचपन से ही राहिल को राखी बानती आई हैं, मूल रूप से ये तीनों गोहाटी के रहने वाले हैं, बचपन में एक शहर में रहे तो बहने राखी और भाई राहिल आलम तोफा लेकर बड़े प्यार से पूरे रितिरिवास से राखी का त्योहार मनाते, बड़े हुए त दो शहर अलग हो गए, भाई डॉक्टर बन गया, एक बहन पढ़ाई पूरी करने उनाइटेट किंग्डम चली गई, और दूसरी बहन की शादी दूसरे शहर में हो गई, लेकिन मीलो दूरियों के बावजूद भी, इनका रिष्टा आज भी अटूट है, हर साल राखी का तुहार तीनो बखू भी मनाते हैं, सुनिये इन तीनो भाई बहनों के अटूर रिष्टे की कहानी उनहीं की जुबानी And we obviously, we grew up in a very diverse environment, we had like our apartment we had families from all around India and I think that was a really nice way to connect to everyone So initially it was just the occasion of exchanging raakhis but over the years, I would always enjoy going to Anita auntie's house enjoying her amazing meals and catching up for Rahil dada he was always an amazing person to go to for advice to catch up I feel like we always send each other messages on social media or catch up on phone calls or either like we send each other mails and send the rakhi he sends me the gifts it's always an amazing way to stay connected I miss you and you're amazing thank you so whenever I saw my classmates in the Raksha Bandhan family or classmates that they are wearing the Rakhhi in school I was fascinated by what is my meaning behind it what is my meaning behind it so slowly we started to make Rakhhi bandhan they came to my home and I gave them gifts देता था तब मेरी एक बहन वास्वती हजारिका उनकी अब शादी हो गई है वह बैंगलोर में रहती है अपने हस्बिन के साथ लेकिन आज भी वह कभी भी रक्षा बंदन का त्योहार भूलती नहीं है मेरी एक और बहन है हिया वो तो वो मेरी वो उसे मैं अपने छोटे बहन की तरह मानता हूं वह अपने हाय स्टेडिस के लिए यूके चले गए लेकिन आज भी वह रक्षा बंदन के समय हमेशा मुझे कॉल करेगी मेसेज करेगी और उनकी राखी हमेशा रक्षा बंदन के समय आ जाती है अगर वह इंडिया में रहती है तो वह जरूर आती है लेकि कामने देना चाहता हूं उस तेंपे तो राहिल को भाईवानी लिया था अभी देखा जाए तो 15 years हो गया है almost more than a decade and we still have not let go of that tradition मैं अभी बैंगलोर में रहती हूं मैं फिर भी हर साल राहिल को राखी भेजती हूं मेरी recently शादी हूई थी एक साल पहले and हमारे SME's wedding में एक रिवाज होता है जहां पे छोटा भाई एक rice ceremony में help करता है और मिला कोई छोटा भाई ऐसे नहीं था इसलिए मैंने राहिल को पुच्छा क्या तुम वह ceremony में रिले करो के and he was more than happy to help and honestly वो पूरे टाइम शादी में भी पूरा प्रेजिन था and पूरा चोटे भाई की तरह बहुत मदद की and I think हमारा रिष्टा ऐसा है कि कभी पूछना नहीं पड़ता है कुछ पोलना नहीं पड़ता है it just is so natural हमारा कोई खूण का रिष्टा नहीं है but मैं जानती है कि मैं गौहाटी जाओंगी कभी भी तो मतरा राहिल से तो मिरना होगा ही and कभी भी गौहाटी नहीं भी जाओ कुछ भी and Rahil is actually a doctor कोई भी अगर problem हो like Rahil सुखा हो रही है कुछ हो रहा है तो उपर message कर दो automatically list of remedies आती है and that's the kind of care and bond we share together सुना अपने भाई बहन होने का ये फर्द सिर्फ एक राखी तक ही सीमित नहीं है शादी की उस रस्म में भी भाई Rahil आलम ने हाद बढ़ाया जब वास्वती को भाई की जरूरत थी इनके इस पाक खुबसूरत रिष्टे के किस्तों को इनके पैरेंट्स भी बड़े ही दिल्चस्पी से सुनाते हैं 20-60 साल पहले हम लोग मिले थे, एक की साथ रहे थे थे, मेरे दो बेतिया है जो बेते के साथ राहिल भी खेलते थे एक इसाथ खेलते खेलते हैं लोग का बॉंडिक इतना अच्छा बन गया रहार सहर मेरे बेती उसको राखी पिनाता था एक अटूट भाई बहन का रिष्टा जो आज तक भी कायम है और जैसे भी दोनों मरे हो गए हैं अब करीबन 17 साल हो गए हैं हर साल लोग मनाते हैं अभी दूर रहने से भी अपनी राखी भेंजते हैं, गिफ्ट देते हैं राहिल को और दोनों की भाई बेहन का रिष्टा वजबूत था अभी रहते हैं और भविश्य में आशा करती हूं रहेंगे राखी के इस अटूट रिष्टे का सही माईनू में मतलब जानेंगे तो देखेंगे कि ये भरोसे का वो धागा है जो दिल से दिल की दोर को जोड़ता है जहां स्वार्थ नहीं इसने और अपने पन की आस्था है तबी तो हम कहते हैं कि ये बंधन हिंदुस्तानी है जो है आपके आसपास आपके शहर का खास वो दिखाएगा आपको DNN24 आपका अपना Digital News Network तो फिर कीजिए लाइक, सब्सक्राइब और फॉलो